आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सिर्फ आधा कप गेहूं के दलिया से बहुत ही मज़ेदार हलवाई जैसी डोडा बर्फ़ी बनाने की रेसिपी। सुन के हैरान हो गए ना। आधा कप दलिए से आप पूरे एक किलो डोडा बर्फ़ी बना पाएंगे, बिल्कुल हलवाई जैसा टेस्ट आएगा। कभी आपको मार्केट से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतनी महंगी मिलती है मार्केट में। घर में आप इसे बहुत ही कम खर्चे में बना सकते हैं और बहुत ही लाजवाब टेस्ट होता है। तो आइए देख लेते हैं इस मज़ेदार डोडा बर्फ़ी को मैंने कैसे बनाया है।
हाय एवरीवन, मैं गीता वर्मा, Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक पैन रख लिया जिसके अंदर मैं आधा कप दलिया डाल रही हूँ। गेहूं का दलिया है, इसे मैंने अच्छे से धोकर और मैंने सुखा लिया था। आप इसे अच्छे से धोकर ऐसे भी डाल सकते हैं, गीला कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ एक लीटर फुल क्रीम दूध। आपको भैंस का दूध लेना है या फिर फुल क्रीम दूध लेना है, आपको गाढ़ा दूध ही लेना है इस मिठाई के लिए। तो मैंने थोड़ा पहले डाल दिया था, बाकी का डाल रही हूँ। तो ये एक लीटर दूध मैंने इसके अंदर डाला है आधा कप गेहूं के दलिए में। अब मैंने गैस को ऑन कर दिया, अभी तक गैस को ऑन नहीं किया था। और यहाँ पे मैंने कच्चे दूध का इस्तेमाल किया है, आप उबला भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे पकने देती हूँ जब तक कि दूध में अच्छा सा उबाल ना आ जाए। बीच बीच में चलाते रहना है। तो यहाँ पे मैं इसे चलाती जा रही हूँ ताकि जो दलिया है उसके लम्ब्स ना बने और दलिया अच्छे से बराबर पके। एक कप मैं इसमें चीनी ऐड कर रही हूँ और चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। वैसे मैं आपको बताऊंगी टोटल कितनी चीनी जाएगी, परफेक्ट रेशियो क्या है। अभी फ़िलहाल मैंने एक कप चीनी इसमें डाल दी है और इसे हम पकने देते हैं। तब तक यहाँ पे हम क्या करेंगे, आधा कप मैंने दही लिया है और इसके अंदर दो टेबलस्पून के करीब मैं देसी घी डाल रही हूँ और इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे। बिल्कुल भी लम्ब्स नहीं होने चाहिए, हमें एक एकदम स्मूथ मिक्सचर तैयार करना है। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से फेंट लिया है। अब क्या करना है वो मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे जो दलिया है वो पकता जा रहा है दूध में और चीनी भी मैंने ऑलरेडी इसमें डाल दी थी। अब जो दही वाला मिक्सचर है वो ऐड कर देंगे और दही डालने के बाद आप देखेंगे जो दूध है वो फटना शुरू हो जाएगा, इसके लम्ब्स बन जाएंगे। तो मैं आपको दिखाती हूँ क्लोज़अप में। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं दूध फट चुका है, इसके लम्ब्स बन गए। जैसे हम दूध फाड़ते हैं ना बिल्कुल वैसे ही। तो ये देखिए दूध के ना ऐसे लम्ब से बन जाएंगे, अलग अलग फटा फटा नज़र आएगा। तो दही डालने से दूध फट जाता है, ऐसा ही हमें चाहिए क्योंकि ये जो डोडा बर्फ़ी होती है ना काफ़ी दानेदार टेक्सचर की होती है। तो अब गैस को मैंने हाई पे रख रखा है क्योंकि इस मिक्सचर को हमें सुखाना है, जितना ज़्यादा हम सुखाएंगे उतना अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, एक कटोरी में दो टेबल स्पून मैंने कोको पाउडर लिया है और साथ ही मैं यहाँ पे डाली हूँ ये येलो फूड कलर है। वैसे आपको नहीं डालना है, मैंने सिर्फ ट्राई करने के लिए डाला था। तो जब मैंने इसे दोनों को मिक्स किया तो मुझे जो कलर चाहिए था ना वो नहीं मिला।
तो आप येलो कलर मत डालिएगा, सिर्फ मैंने ट्राई करने के लिए डाला था तो नहीं मिला वो कलर जो मुझे चाहिए था। तो मैंने यहाँ पे ऑरेंज रेड फूड कलर डाला है, इसमें एक पिंच आपको यही डालना है, येलो कलर नहीं डालना है। थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका घोल तैयार कर लेंगे। इससे क्या होगा, जो डोडा बर्फ़ी का ओरिजिनल कलर होता है हलवाई वाला, वही कलर आएगा। तो यहाँ पे आपको दो टेबलस्पून कोको पाउडर प्लस में एक पिंच आपको या ऑरेंज रेड फूड कलर मिला के फिर डालना है। अब ये जो हमने बनाया है कोको पाउडर का मिक्सचर, ये हमें इस मिक्सचर में ऐड करना है। तो यहाँ पे जितना भी मिक्सचर है वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी और इसे ऐड करने के बाद डोडा बर्फ़ी का जो फ्लेवर है वो काफ़ी अच्छा आ जाता है, कलर बहुत अच्छा आ जाता है, बिल्कुल मार्केट जैसा कलर आपका आएगा। तो ये सारा मिक्सचर जो है मैं इसमें डाल देती हूँ। ये जो बाउल में लगा हुआ है ना, ये भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। तो अगर आपको कलर थोड़ा कम लग रहा है तो आप थोड़ा सा कोको पाउडर और इस तरह से मिला सकते हैं, बट ये एनफ है। मैंने जब डाला था तो मुझे और ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छा कलर आ गया है और इसे हम हाई फ्लेम पे पकाते जाएंगे, पकाते जाएंगे जब तक कि इसका पूरा पानी सूख ना जाए। और धीरे धीरे इसका कलर भी डार्क होता जाता है जैसे जैसे इसका पानी सूखता जाता है। अब इसे आपको पकने देना है। तो यहाँ पे देखिए पकते पकते ना हाई फ्लेम पे मैं इसे पकाती जा रही हूँ, धीरे धीरे गाढ़ा होता जा रहा है, इसका पानी सूखता जा रहा है। और मैं आपको ये भी बताऊंगी कि कितना पकाना है, कैसे आपको पता चलेगा कि पक गया है। तो अब इसके अंदर मैंने आधा कप घर का जो नारियल होता है, सूखा नारियल, उसे कद्दूकस करके डाला है और ये डालना ज़रूरी है, इससे तभी आपका जो डोडा बर्फ़ी का टेस्ट है बिल्कुल हलवाई जैसा आएगा। आप इसमें ज़्यादा नारियल भी डाल सकते हैं अगर आपको ज़्यादा पसंद है। अब इसमें मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड किया है टेस्ट के लिए। और यहाँ पे मैंने गैस को हाई पे ही रख रखा है, इसे हमें भूनना है। जितना हम इसे भूनेंगे ना उतनी अच्छी बर्फ़ी आपकी बनेगी, बिल्कुल हलवाई जैसा टेक्सचर आएगा। आपने देखा भी होगा थोड़ी चूई सी होती है आ, जो बर्फ़ी होती है डोडा बर्फ़ी। और इसके अंदर हमें थोड़ा थोड़ा करके घी ऐड करते जाना है। तो यहाँ पे जो टोटल घी मुझे लगा है वो आधा कप लगा है देसी घी। और अगर आप देसी घी नहीं इस्तेमाल करना चाहते तो आप इसमें डालडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैंने इसमें थोड़े काजू डाल दिए हैं, थोड़े बादाम डाल दिए हैं कटे हुए। तो इसे भी हम मिक्स कर मिक्स कर देते हैं और इसे हमें पकाते जाना है, पकाते जाना है। और थोड़ा थोड़ा घी इसमें हम ऐड करते जाएंगे, एक एक दो दो चम्मच, और इसे हम पकाते जाएंगे। इसे घी में हमें इसकी भुनाई करनी है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा घी इसमें ऐड करती जा रही हूँ और टोटल आपको आधा कप घी लगेगा, इससे ज़्यादा नहीं लगेगा। तो ये जो मेरा कप आप देख रहे हैं ना, सिर्फ वन फोर्थ कप है और इसी में मैं थोड़ा थोड़ा फिल करके डालती जा रही हूँ। तो इसकी आप काफ़ी अच्छे से भुनाई करते जाइए, करते जाइए, एकदम सूख जाना चाहिए जब तक कि एक पूरा कढ़ाई को अच्छे से ना छोड़ दें। तो जितनी भुनाई करेंगे ना उतना ही आपका हलवाई जैसा टेक्सचर आएगा।
अगर भुनाई कम की तो ये सेट नहीं होगी बर्फ़ी आपकी और फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि लास्ट में मुझे लगा कि मीठा कम है तो मैंने यहाँ पे आधा कप पाउडर शुगर डाला है। तो आप क्या करिएगा, स्टार्टिंग में ही डेढ़ कप चीनी डाल दीजिएगा तो मीठा परफेक्ट रहेगा। मुझे यहाँ पे कम लग रहा था तो मैंने, क्योंकि बाद में चीनी डालेंगे तो घुलेगी नहीं, तो इसलिए मैंने चीनी को मिक्सी में पीस के फिर ऐड किया है। यहाँ पे जो मिक्सचर है बिल्कुल सूख चुका है और कैसे पता चलेगा, ये साइड में ना घी रिलीज़ करना शुरू कर देता है। साइड में आपको घी नज़र आने लगेगा। जब घी नज़र आने लगे इसका मतलब मिक्सचर पूरा पक चुका है और इसने कढ़ाई को भी छोड़ दिया है। तो अब गैस बंद करेंगे। इस तरह से मैंने एक बेकिंग टिन लिया जिसमें चारों तरफ से बटर पेपर लगा लिया है और इसके अंदर मैं ये सारा मिक्सचर ऐड कर दूँगी और इस तरह से इसे फ्लैट कर देंगे जैसे हम बर्फ़ी सेट करते हैं सेम उसी तरीके से। और आपके इसके ऊपर शाइन देख सकते हैं, घी नज़र आ रहा है। यही पहचान है, जब भूनते भूनते घी नज़र आने लगे आपको साइड में तो इसका मतलब आपका जो मिक्सचर है पक चुका है काफ़ी अच्छे से और काफ़ी मतलब कढ़ाई भी छोड़ देता है। तो ये पहचान होती है कि आपका बर्फ़ी के लिए सेट हो चुका है। ऊपर से मैं क्या करूँगी, बादाम से, काजू से और पिस्ता से इसे गार्निश कर दूँगी, जैसे कि बिल्कुल हलवाई करते हैं। सेम वही लुक आएगा, वही टेस्ट आएगा, रत्ती भर का भी फ़र्क नहीं होगा। मेरी गारंटी है, हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपकी जो मिठाई है बिल्कुल हलवाई जैसी ही बनेगी, कोई फ़र्क नहीं होगा। हलवाई की ही रेसिपी है ये, मैंने हलवाई को ही देखा है बनाते हुए और बिल्कुल ऐसे ही बनाते हैं वो। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से डेकोरेट कर दिया ऊपर से और थोड़ा सा प्रेस कर दूंगी ताकि ड्राई फ्रूट्स इसमें चिपक जाए। और इसे ना हम सात आठ घंटे के लिए छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। मैंने इसे ओवरनाइट के लिए छोड़ा था, पूरा ये सुबह तक सेट हो चुका है और अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए बटर पेपर लगाने की वजह से ना बहुत ही ईजिली निकल जाएगा। तो मैंने इसमें फ्रिज में भी नहीं रखा था सेट होने के लिए, बाहर ही छोड़ दिया था। फ्रिज में रखेंगे ना और अच्छा सेट होता है। तो यहाँ पे मैंने बड़ा सा चाकू लिया जिसके, जिससे मैं इसके पीसेस कट करने वाली। बहुत ही सॉफ्ट बर्फ़ी तैयार होती है, मुंह में घुलने वाली। तो चाकू से आराम आराम से इसके पीसेस काटेंगे क्योंकि बहुत सॉफ्ट है तो टूटने का डर रहता है, इसलिए बहुत आराम से डालेंगे। और अगर कोई पीस टूट भी जाता है ना तो आप उसे हाथ से ठीक कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं होती है। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल जैसे बाज़ार में मिलती है ना वैसी इसे शेप दे रही हूँ, बिल्कुल वैसा ही लुक आएगा, वैसा ही टेस्ट आएगा। देख रहे लग रही है ना बिल्कुल बाज़ार जैसी, हलवाई के हाथ की टेस्ट में भी उतनी ही लाजवाब है। तो अब मैं इसकी प्लेटिंग कर लेती हूँ। तो जैसे मार्केट में मिलती है ना बिल्कुल वैसी प्लेटिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसके जो पेपर कप्स आते हैं ना वो इसके नीचे लगा दिए हैं। और ये देखिए कितनी मज़ेदार हमारी बर्फ़ी तैयार हो गई। आधा कप दलिए से और एक लीटर दूध से। देखिए एक किलो कम से कम ये डोडा बर्फ़ी होगी। बहुत ही मज़ेदार। मेरे घर में तो मतलब एक पीस भी नहीं बचा खाने के लिए, सारी सफ़ा चट हो गई और सबको बहुत पसंद आए। तो एक बार आप भी ट्राई करें और लिख के बताएं कैसी लगी वीडियो। अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ।